हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपके सामने फिर से एक नई स्टोरी लेकर आया हूँ। तो इस स्टोरी का टाइटल है कि, इस स्टोरी का टाइटल है, बताओ क्या होगा? अरे भाई स्टोरी तो सुन लीजिए पहले। स्टोरी का टाइटल है आलसी तोते। तो इस कहानी की शुरुआत होती है, एक बड़ा सा पेड़ था। उस पेड़ पर बहुत सारे तोते रहते थे और एक बूढ़ा तोता। वो बूढ़ा तोता बड़ा ही अनुभवी था और एक दिन उस बूढ़े तोते ने देखा कि उस पेड़ के नीचे एक क्लाइंबर उग रहा है, एक रेंगने वाला पौधा उग रहा है जो पेड़ को पूरा लपेट लेगा। तो फिर उस बूढ़े तोते ने कहा बाकी तोतों से कि तुम इस इसको तबाह कर दो, मतलब इसको पूरा निकाल दो, फेंक दो इसको निकाल कर। तो फिर वो बड़े ही आलसी थे बाकी तोते, तो फिर उन्होंने इनकार कर दिया कि ये तो अभी इतना सा ही है, ये क्या कर लेगा, और ये वो कहकर उन्होंने ये बात टाल दी। और फिर एक दिन जब वो पूरा रेंगते रेंगते पूरे पेड़ को उसने लपेट लिया तो एक शिकारी वहाँ पर आया। जब तोते पेड़ पर नहीं थे तब उसने वो जाला पेड़ पर उसकी मदद से चढ़कर डाल दिया। फिर वो नीचे गया और चला गया वहाँ से। और जब तोते आए वापस तो वो जाल में फंस गए और सारे चिल्लाने लगे कि बचाओ बचाओ बचाओ। तो फिर वो जो बूढ़ा तोता था उसने कहा कि अभी चुप हो जाओ, और तुमने मेरा कहना क्यों नहीं माना, उसको वहाँ से उखाड़ क्यों नहीं दिया। तो फिर वो सब माफ़ी मांगने लगे कि अरे हमें माफ़ कर दो, हमसे गलती हो गई, हमें उसको उखाड़ देना था, ये कर देना था। तो फिर उसने कहा बूढ़े तोते ने कि चलो ठीक है, गलती हो गई तो तो सही है, तो ठीक है मतलब। फिर उसने कहा कि अब मेरी ये बात सुनो कि हमें मरने की एक्टिंग करनी होगी, मरने का अनुभव, मतलब मरने की अभिनय करना होगा। तो फिर उन सबने कहा कि ठीक है, लेकिन फिर इससे क्या होगा? तो फिर उसने कहा कि जैसे ही वो शिकारी हमें देखेगा मरा हुआ तो वो हमें जाले से निकाल कर फेंक देगा, क्योंकि उसे मरे हुए जानवर नहीं चाहिए। तो फिर वह हमें फेंक देगा और जैसे ही वह आखिरी तोते को फेंके, सारे तोते उड़कर चले जाएंगे वहाँ से। तो सारे मरने की एक्टिंग करने लगे। और जब सुबह शिकारी आया तो उसने देखा ये सारे तो मरे हुए हैं और सबको निकाल कर फेंकते गया, फेंकते गया। जैसे उसने आखिरी को फेंका, सारे उड़कर वहाँ से चले गए। तो इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें अनुभव लोगों की बात माननी चाहिए और कभी आलसी नहीं करनी चाहिए। तो I hope आपको मेरी ये स्टोरी पसंद आई होगी। तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब बस आपको एक ही बार करना पड़ेगा, और फिर बेल आइकन को भी क्लिक कर दें। Okay bye.